गर्याबंद स्पी गोश्डराम पटेल की नेत्रित्व में पुलिस कर्मियों द्वारा राजीम थाना परिसर में इकदरजन पौदों का रोपन क्या गया सौसर पर ने स्पी, स्टी, ओपी, आर आई, टी, आई सही थाना के तमाम स्थाप मजूद थे स्पी ने थाने में रोपे गए तमाम पौदों के सरक्षन और सरकर्धन की जिम्मेदारी थाना परिवार को देते हुए अन्यन लोगों को भी प्रोटसाहित करने की निर्देशित किया बदादे परियवरंधियोस के औसर पर कलगरियाबन पुलिस ने जिले के सभी गाउं में रिक्षर ओपन करने का बड़ा फैसला लिया वही पुलिस प्रशासन द्वारा किये गया इस रिक्षर ओपन को पुलिस पेड के नाम से जाना जाएगा इसके अलावा जिला पुलिस अधिकारियों द्वारा जिले के शहीद 12 जवानों के गाउं में शहीदों के नाम पर विक्षर ओपन करने का भी फैसला लिया गया इस सानों में पुलिस अलिक्षक बोजरान पटेल, सुएम सडहुली और गर्याबन में शहित जवानों के नाम पर रिक्षर उपन किये वहीं छूरा शेत्र के काम राज भैसा बुड़ा पसंबुड़ा और सोरित गाउं में अगर्ट पुलिस अलिक्षक सुपनंदर राठों ने पहुँचकर इस कारे को अंजाम दिया, इसका लावा देव भोग्षेत्र में थाना प्रभारी ने अपनी टीम के साथ सहीदों के गाउं पहुचकर ब्रिक्षर उपन किया वर्लड इन वार्णमेंटे में अज हम सभी ने कोशिश किया है कि हमारी पुलिस टीम के माध्यम से हमारे जो पुलिस के जवान या अन्य जो फोर्स के जवान जो शहीद हुए थे उनके नाम पर हम लोग उनके परिवार के साथ में मिल करके एक एक बिक्ष लगाएं और ये मिसन सिर्फ शहीत के गाउं तक ना रहे बलकि उनकी याद में हम लोगों ने प्रतेक थाना CRPF के कैम जहां पर पुलिस की चाओं की स्थापित आउट पोस्ट है वहां भी हम लोगो स्टेशन है वहां पर हम लोग एक एक पेंड लगाएं वहां पर और इसमें लगवग लगवग अभी तक सुबह से लेकर के अभी तक आठिवी तक 800 बिक्ष याणि आठिवत लग चुके हैं जिसमें हम लोगों ने कोशिश किया है कि सभी प्रकार के बिक्ष को हम लोगों लगाएं साथ ही साथ ही इसमें पुलीस जो फैमिली है पुलीस के जावान हैं सभी अपने परिवार के साथ मिल करके भी यहाँ परिक्ष लगाएं ताकि सभी लोगों को एक खुशी भी मिले और सभी लोग एक जूट रहें और प्रकृति की रक्षा करें आज पुरा वेश्व कोरोना संकट का मार्श हिल रहा है ऐसे में परियावरन दिवस के आउसर पर नेशन अपडेट की टीम आपसे अपील करती है कि अपने सुरक्षा के लिए एक पेड अवश्य लगाए पेड ऑक्सिजन देने के साथ साथ आपकी इम्म्यूनिटी सिस्टम क वो भी बुस्ट करती है तो अभी के लिए बस इतना ही तब तक के लिए हमें दीजे इजाज़त और इसी प्रकार की लेटेस्ट और रोचक खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रही है हमारे साथ नेशन अपडेट.in में और हाँ आप खबरों से हर पल अपडेट रहन अपडेट.in